Common Hoopoe यह एक रंग बिरंगा, लंबी एवं पतली चोंच के साथ सिर पर एक खूबसूरत ताजनुमा कलंगी लिए छोटा सा पंछी है, जिसकी सर से पूंछ तक लंबाई करीब पच्चीस से बत्तीस सेंटीमीटर तक होती है। वहीं इनका वजन एक सौ पैंसठ ग्राम से लेकर एक सौ पचहत्तर ग्राम तक होता है। इनके पंखों का फैलाव एक फीट से लेकर डेढ़ फीट तक होता है। नर और मादा दोनों ही लगभग एक ही तरह के दिखते हैं, लेकिन नर की छाती का हिस्सा मादा की तुलना में ज़्यादा गहरे रंग का और चमकीले रंग का होता है। Common Hoopoe को हिंदी में हुदहुद कहा जाता है। Common Hoopoe को अपना ये अनोखा नाम अपनी यूनिक आवाज़ की वजह से मिला है। हुदहुद ज़्यादातर अकेले रहते हैं या फिर जोड़ों में ही इन्हें देखा जा सकता है। सर्दियों के मौसम में इन्हें सनबाथ लेना काफ़ी पसंद होता है। ये मिट्टी पर पंख फैलाकर बैठ जाते हैं और अपनी चोंच से गरम-गरम मिट्टी को अपने ऊपर छिड़कते रहते हैं। ये खाने में छोटे-मोटे कीट पतंगे और छोटे सरीसृप ही खाते हैं। Common Hoopoe पेड़ के खोल या किसी दीवार की दरार में अपना घोंसला बना लेते हैं। एक मादा चार से लेकर दस अंडे तक देती है। अंडों का रंग सफ़ेद होता है। इनकी बीट बहुत ही बदबूदार होती है, जिससे कि इनके घोंसलों को आसानी से आइडेंटिफाई किया जा सकता है। इनकी ये बदबूदार बीट इन्हें और इनके चूज़ों को और उनके अंडों को इनके दुश्मनों से बचाती है। आगे आप सुनेंगे इनकी call. Thank you so much. मेरा नाम है अभिषेक और आप देख रहे हैं diversity of India की Bird Of Ladakh सीरीज। जय हिंद, जय भारत।